Hello everyone, today we will discuss class 5th EVS 12th chapter Social Insects Living Together। यानी जो सोशल इंसेक्ट है, यानी हमारे समाज में जो पाए जाते कीड़े मकोड़े हैं वो एक साथ रहते हैं, उनके बारे में दिया है। सो यहाँ पे वार्म अप में दिया है find the names of four insects hidden in the grid, यानी ये जो ग्राइड आपको बना दिख रहा है इसमें से चार ऐसे इंसेक्ट्स के नाम लिखने हैं जो इसमें छिपा हुआ है। सो, मैं एक एक मैं आपको बता देता हूँ। सो, यहाँ पे देख सकते हैं लिखा है grasshopper, grasshopper. So first grasshopper हो जाएगा और ये तीन आपको लिखना है, तो आप इसमें से सर्च कीजिएगा और लिखिएगा। सो, यहाँ पे दिया है like humans insects such as ants, honey bees and termites live together in groups. These insects are called social insects. यानी जैसे कि आदमी हो गया, इंसेक्ट्स, इंसेक्ट हो गया, इंसेक्ट्स में यानी कीड़े मकोड़े में हो गया, एंट हो गया, चींटी, हनी बीज मधुमक्खी और टर्मिट, टर्मिट होता है एक, एक प्रकार का कीड़ा होता है जो पाया जाता है, ये हो गया। ये सभी एक साथ ग्रुप में रहते हैं और इन सभी इंसेक्ट्स को सोशल इंसेक्ट बोलते हैं, यानी सामाजिक कीड़े मकोड़े ये होते हैं, एक समाज में रहते हैं। सो फर्स्ट टॉपिक है एंट्स के बारे में। सो एंट्स में दिया है ants build an underground nest for their living, यानी जो चींटी है वो अपना घर बनाती है, रहने के लिए घर बनाती है अंडरग्राउंड, यानी ज़मीन के नीचे अपना घर बनाती है रहने के लिए। They dig into the soil and make ant hill, यानी जो चींटी होती है वो सॉइल के अंदर यानी मिट्टी के अंदर डिग, डिग यानी खोदता, खोदना, सो इसके अंदर खोदती है और उसके बाद से ये anti hill, ant hill, ant यहाँ पे दिया है एंट हिल, यानी एंट मतलब चींटी और हिल यानी पहाड़। ये इसको खोद देती है, अंदर गहरा हो जाता है तो ऊपर ये पहाड़ जैसा दिखता है। They live like a family, वे एक परिवार की तरह रहते हैं। They divide work among themselves, और वो अपना काम डिवाइड करते हैं, बांटते हैं अपने अनुसार। The ant communicate by touching each other with their anti ant in sorry antenna एंटीना होगा। सो जो एंट होती है वो अपना कम्युनिकेट कैसे करती है, माने बातचीत कैसे करती है, उनके पीछे ये पीछे एंटीना लगा होता है, सॉरी दिख नहीं रहा होगा। सो इसमें एंटीना लगा होता है, उससे वो लोग आ, एक दूसरे से कम्युनिकेट यानी बातचीत करती हैं। The ant are of three distinct type, यानी जो एंट होती है वो तीन कैटेगरी में होती है, यानी तीन पार्ट में होती हैं। सो फर्स्ट होती है क्वीन एंट, सेकंड है मेल एंट एंड थर्ड है वर्क वर्कर एंट। सो अब क्वीन एंट, मेल एंट और वर्कर एंट के बारे में हम लोग देखेंगे। सो फर्स्ट है क्वीन एंट। क्वीन एंट के बारे में क्या दिया है, the queen ant is an adult female and the mother of all other ant. यानी जो क्वीन एंट होती है ये एडल्ट, ये फीमेल होती है क्वीन एंट, और ये फीमेल होती है एडल्ट, यानी इस ये ज़्यादातर एज में बड़ी होती है। और ये जितनी भी छोटी एंट होती हैं यानी चींटियाँ होती हैं उनकी माँ होती है। She is the largest in size and lays egg, यानी जो एंट होती है ये सबसे बड़ी, जो क्वीन एंट होती है ये सभी चींटियों से बड़ी होती है, यानी लार्ज साइज में होती है, और ये लेज लेज एग यानी ये अंडे देती है। सो और नेक्स्ट टॉपिक दिया है मेल एंट। मेल एंट के बारे में क्या दिया है, मेल एंट हैव विंग्स, यानी जो मेल एंट होती है उनके पास विंग यानी पंख होता है। They have a short life, और उनका जो जीवन होता है वो बहुत ही शॉर्ट यानी छोटा होता है। सो नेक्स्ट है worker ant. So worker ant के बारे में देखते हैं। Most of the eggs laid by the queen grow up to become wingless sterile female, यानी जो ज़्यादातर एग होते हैं वो क्वीन के द्वारा ले, यानी क्वीन एग देती है, ज़्यादातर जो क्वीन ही एग देती है, अंडा देती है, और वही अंडा वो बड़ा होकर वो विंगलेस हो जाता है, यानी उसमें विंग यानी पंख नहीं होता है, और उसके बाद से वो एक स्ट्रिल फीमेल बन जाता है। These are worker ant, और ये जो एंट होती है वो ये वर्कर एंट होती है जिनके पास जो विंगलेस या विंगलेस होती है, जिनके पास पंख नहीं होती है। They collect food, guard and clean the nest, ये वे फूड को कलेक्ट करती हैं, वो गार्ड यानी सुरक्षा करती हैं और घोंसले को साफ करती हैं। They lack wings unlike queen and male ant, यानी वे वो उनके पास विंग लैक विंग यानी उनके पास विंग्स नहीं, पंख नहीं होती है, और वो वो क्वीन के तरह क्वीन को पसंद नहीं करती हैं। और जो होता है कि और मेल एंट होते हैं उसमें उसमें क्वीन क्वीन नहीं होती है, उसमें केवल मेल एंट होते हैं। सो यहाँ पे फिगर दिया है क्वीन एंट का, this one male ant and this one worker ant. So next topic honey bees. Let's study. Honey bees are social insect, यानी जो मधुमक्खी होती है ये सामाजिक कीड़ा होता है। They live in very organised group called hive, यानी जो हनी बीज होता है वो ऑर्गेनाइज्ड ग्रुप में रहता है, एक साथ रहता है, उसे हाइव कहते हैं। जब कई सारे होते हैं उसे हाइव कहते हैं। बीस मेक बी हाइव्स, यही जो बीस होती है ये बी हाइव्स बना देते हैं। They produce wax to make hives, यानी जो हाइव्स होता है उसको बनाते हैं ये लोग। जो बी हाइव्स होता है ये हाइव्स बनाते हैं। Bee honey bees are of three distinct type, जो हनी बीस होता है ये भी तीन प्रकार का होता है। सो फर्स्ट वन होता है queen bee, second worker bee, third drone bee. ये इसमें भी होता है क्वीन बी, इसमें भी वर्कर भी होता है और इसमें ड्रोन भी होता है। सो फिगर ये क्वीन बी है, ये वर्कर भी है, ये ड्रोन भी है। सो इसका क्या काम क्या होता है? सो ये जो क्वीन बी होती है ये केवल अंडे देती है, और जो वर्कर भी होते हैं ये जो छत्ता होता है उसका, उसको बनाने का काम ये कहीं से रस को चूस, किसी फूल से उसको रस को सक करना, चूसना, चूस के लाते हैं और इसे मधुमक्खी उससे तैयार होती है। और ये ड्रोन भी जो होता है ये केवल जाता है और सर्च करता है कि कहाँ पे कौन सा फूल है और क्या क्या है, उसको सर्च करके आता है। तो ये इन्हें बताता है वर्कर को, तो ये वर्कर जाके वहाँ से सक करके लाते हैं, यानी चूस के लाते हैं। तो यहाँ पे हनी बनता है, शहद। सो यहाँ पे दिया है beside ant and bees some wild animals like elephant, lions, zebra and giraffes also live and move in group और द फॉलोइंग रीजन. यानी हनी एंट और हनी बीज के अलावा, मधुमक्खियों और चींटियों के अलावा कुछ जंगली जानवर भी ऐसे हैं जो एक ग्रुप में रहते हैं और एक ग्रुप में ही चलते हैं, जैसे कि हाथी हो गया, लायन हो गया, जेबरा हो गया, जिराफ हो गया। ये सब भी एक ग्रुप में ही रहते हैं और ग्रुप में ही चलते हैं। ये क्यों चलते हैं? कुछ रीजन है। फर्स्ट है to protect themselves from enemies, यानी शत्रु, एनिमीज यानी शत्रु से बचने के लिए वो एक साथ चलते हैं, झुंड में चलते हैं। सेकंड है to groom the young ones, यानी जो अभी छोटे बच्चे हैं इनके, उन्हें प्रोटेक्ट करने के लिए वो झुंड में चलते हैं कि यदि कोई शेर हो गया या फिर कोई अदर एनिमल इन पे अटैक करे तो उनके बच्चे पर, तो ये उसे बचा सके। In search of food and water, और ये इसलिए भी एक साथ चलते हैं कि ये भोजन की तलाश में एक साथ चलते हैं और पानी की तलाश में चलते हैं। सो, यहाँ पे देख लेते हैं लर्न दिस टर्म, इसमें क्या दिया है। फर्स्ट है सोशल इंसेक्ट, सामाजिक कीड़े क्या होते हैं। Insects living in a group and working collectively, यानी जो इंसेक्ट एक ग्रुप में रहते हैं और काम भी एक ग्रुप में ही करते हैं, सो इसे सोशल इंसेक्ट बोलते हैं। नेक्स्ट है वर्कर एंट, यानी वर्कर एंट क्या होता है। The wingless sterile females ant in the nest of ant, यानी जिनके पास पंख नहीं होता है और स्ट्रिल फीमेल एंट होते हैं वो, जो कि नेस्ट को बनाते हैं, घोंसले की साफ सफाई करते हैं, घोंसले को बनाते हैं, उन्हें वर्कर एंट बोलते हैं। ड्रोन एंट, ड्रोन भी क्या होता है, सॉरी ड्रोन भी ये क्या होता है, the male bee in the colony of bee, यानी ये ड्रोन भी होता है, वो जो मेल ड्रोन भी क्या होता है, जो मेल भी होता है ना, उसमें जो बीज की कॉलोनी होती है उसे ड्रोन भी कहते हैं। उसमें ज़्यादातर मेल होते हैं जो ए, मतलब उसका ये बीज की कॉलोनी में होते हैं, उन्हें ड्रोन भी को बोलते हैं। और रिमेंबर में क्या दिया है, एनिमल्स लिव इन ग्रुप, यानी जो जानवर हैं वो एक ग्रुप में रहते हैं। Next, ant and bees are social insect, यानी जो चींटी होती है और मधुमक्खी होती है वो सामाजिक कीड़ा हैं। They work collectively as a social unit, और वो काम करते हैं कलेक्टिवली यानी संगठित होकर मिलजुल कर वो काम करते हैं। Ant and honey bees are of three types, जो चींटी होती है और मधुमक्खी होती है वो तीन प्रकार की होते हैं। फर्स्ट है फीमेल वर्कर होते हैं, उसमें वे मेल होते हैं और क्वीन होती है। Ant and bees live and move in groups to protect young ones and in search of food, यानी जो एंट होती है और मधुमक्खी होती है वो रहते हैं एक ग्रुप में रहते हैं और एक ग्रुप में ही मूव करते हैं, यानी एक जगह से दूसरी जगह जाते हैं। इसलिए जाते हैं क्योंकि जो उनके बच्चे हैं यंग वंस, उनके छोटे बच्चे हैं, उन्हें प्रोटेक्ट कर सकें। और वो सर्च ऑफ फूड यानी भोजन की तलाश में भी जाते हैं। और पीछे दिया था कि search of water also, so पानी की तलाश में भी जाते हैं। So our chapter is completed. Thank you.